सिनेमा डैरी में आप सभी का स्वागत हैं, आज हम एक्स्प्लेंद करेंगे मुवी धकींग ओफ जेल ब्रिकर्स फिल्म की शुरुआत में हम देखते हैं जापान की सबसे सुरक्षित जिल जहां सबसे खुखार अपरादियों को रखा जाता है दो गार्ड एक के बाद एक सेल चेक कर रहे हैं और वे आईसोलेशन सेल के पास आते हैं जिसमें है जापान का सबसे खतरना कपरादी जिसका नाम है सुजुकी जो कई सालों से जिल में बंध है गार्ड उसे देखकर चले चाते हैं जिसके बाद सुजुकी मुश्कूर आता है और अपना एक दात निकाल लेता है थोड़ी दिर बाद गार्ड फिर से राउंड पर आते हैं लेकिन तब तक सुजुकी अपने सेल से पहार निकल चुका होता है तब ही गार्ड आइसोलेसन सेल में पहुंचते हैं और उन्हें पता चलता है कि सुजुकी भाग गया है वे तुरंथ पैक अप पुलाते हैं और कुछी समय में वहां पर आर्मी के बड़े अफसर भी आ जाते हैं इस बीच हम देखते हैं कि सुजुकी जेल की छत से भाग रहा है जैसे ही वह डेड एंड पर पहुंचता है अचानक बारिश होने लगती हैं और फिल्म फ्लैश्बेक में चली जाती है बारा साल पहले कैदियों के एक ग्रूप को एक जेल में लाया जाता है उन कैदियों मे सुजुकी भी है जो 10 साल की सजा काट रहा है वह एक इंट्रोवर्ट रखती है जो कभी किसी से बात नहीं करता और उसके सीने पर एक अजुब सा मांट फुजी टैटू है यहां हमें ये भी बता चलता है कि सुजुकी जेलों से भागने के लिए कुख्यात है क्योंकि वह को बच नहीं पाये अग्ले सिन में सुजुकी को उसके सेल में ले जाया जाता है जो एक छोटा सा कमरा है जहां एक वेंटिलीटर बी है वह बिंटिलेटर को ऐसे घुटा है जैसे कि इसके मन में कोई प्लान हो वहीं गाडग जेल वार्डन कनेमूरा को कहता है कि वह मानते हुए पूरे शहर को घेरने की योजना मनाते हैं लेकिन हैरानी की बात यह है कि वे उसे 20 मिनिट के भीतर ही ढूंड लेते हैं सुजुकी ट्रेन की पटरी ओपर दोड रहा था बाद में उसे वापस उसी सेल में लाया जाता है लेकिन इस बार उसके हाथ पर हथकड़ी बंदी है रात को जब एक गार्ड उसके दर्वाजे से देखता है तो पता चलता है कि सुजुकी ने उसके असर को कंबल से ठका हुआ है उसे में गार्ड सुजुकी को सर बाहर करके सोने के लिए कहता है लेकिन सुजुकी नहीं सुनता इसके चलते उसे बूरी तरह पिटा जाता है अगली सुबह हम देखते हैं कि जेल वॉर्डन सुजुकी के पिछले जेल के रेकर्ड्स चेक कर रहा है तब उसे एक अजीब सी बात पता चलती है जब भी सुजुकी जेल से पाकता है तो वह तुरंथी पास की रेल पटरियों पर से पकड़ लिया जाता था रात में वॉर्डन गार्ड के साथ रूटिन चेकिंग कर रहे थे जब वे सुजुकी के सेल में प्रविस करता है तो वे ये देखकर चकित रह जाता है कि उसने अपनी हदकड़ी को खोल गिया है जिससे गार्ड बेहत घुसा होता है और जानना चाता है कि उसने हदकड़ी कैसे खोली लेकिन वह हमेशा की तरह चूप रहता है अकले दिन हम सुजुकी के हाथ में एक छोटा सा तार देखते है ये वही तार है जिसकी मजद से वह अपनी हदकड़ी खोलता है और ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि वह इस तार को कहां छिपाता था अकले सीन में हम देखते हैं विवार्डन एक हपते की छुटी पर जाता है उसकी अनुकस्तिती में सारे गार्ड निश्टिन्थ हो जाता है और ये सुजुकी के लिए सही वक्त होता है अपने प्लान को एक्शन में लाने के लिए वह तार निकालता है और उससे दर्वाजा खोलने की कोशिश करता है थोड़ी दिर बाद एक गार्ड रोटिन चेकिंग के लिए आता है जब वह दर्वाजा से देखता है तब सुजुकी फिर से सिर ढखकर सो रहा होता है अईसा लगता है, हलाकि इस बार वह इसे नजर रंदाज कर दिता है तब ही हम देखते हैं कि सुजुकी छत से गाड को देख रहा है वह पहले ही जिल से भाग चुका है और अब वह जिल से भागने के लिए सही वक्त का इंतिसार कर रहा है गाड के जाने के बाद वह जेल की छट पर चला जाता है फिर वह छट के एक सौफ जगह पर गुसा मारता है जिससे छेज हो जाता है और वह बाहर मिकल जाता है जब गाड को बता चलता है तो वह तूरंत अलाम बजाता है वाडन को भी भागने के बारे में बता चल जाता है और वो वापस जेल लोटने का खास्ता करता है अगली सुबर जैसा कि अधिकारी सर्च ओपरेशन के प्लानिंग कर रहे होते हैं तबी वहाँ पर वाडन आता है और सुजाओ जेते हैं कि वे सभी योजनाओं को रत कर दें और एक टीम को पास के रेल वे ट्रक पर बेश दें अफसर दंग रह जाते हैं क्योंकि उनका मानना है कि सुजुकी मुर्ख नहीं है जो हमेशा एकी स्थान पर छिपता रहेगा लेकिन जब वाडन उन्हें बताता है कि वो इस बात के लिए एक्टम श्योर है तो वे सहमात हो जाते है सभी गाट की हैरानी के बीच वाडन की भविश्यवानी सच हो जाती है और भगोडा सुजुकी फिर से रेल पट्रियों के पास पगट लिया जाता है ऐसा लगता है कि जैसे जेल से बाहर निकलते ही उसकी सारी बुद्धी परष्ट हो जाती है अगले दिन वाडन को उसके राइट टाइम एक्शन के लिए एवोर्ड दिया जाता है और मिनिस्ट्री ओफ जश्टिस में एक उच उपत पर प्रमोशन मिलता है अब उसे जेल में अपनी ड्यूटी छोडनी होगी उसका नया कार्य देश बर्की जेलों का दोरा करना और जेल में कैटियो की स्थिति का निरिक्षन करना है दूसरी और सुजुकी फिर से अपने सेल से भाग जाता है और फिर से ट्रिंकी पट्रियों के पास पकड़ा जाता है हर साल बितने के साथ सुजुकी को कई जेलों में बेचा जाता है लेकिन वह उन सारी जेलों से भागता है और नस्तिकी रेलवे ट्रेक से पकड़ा जाता है इसी वज़ा से मीडिया भी अब सुजुकी को breakout king के नाम से जानती है वा काफी famous हो जाता है और बच्चे भी उसे अपना role model मानने लगते हैं इसके बाद फिल्म 12 साल fast forward में आके बढ़ती हैं जहां हम देखते हैं कि सुजुकी को central jail में भीचा जा रहा है इस बार कड़ी निगरानी रखी जा रही है सिर्फ उस पर नज़र रखने के लिए कई सुरक्षा गाड तैनात किये गए हैं उसकी कोठरी भी नर्क समान है जो पूरी तरह से concrete से बनी है और दर्वाजे पर कई ताल है यहीं हमें बता चलता है कि यह वही isolation cell है जिसे हमने फिल्म की शुरुवात में देखा था जैसे ही गाड चले जाते हैं सुजुकी पूरे cell को scan करता है और ऐसा कुछ खोशने की कोशिश करता है जो उसे भागने में मदद कर सके एक दिन एक गाड भोजन लेकर आता है और सुजुकी के cell के अंदर रखता है तभी सुजुकी अचानक उसका हाथ पकट लेता है और हाथ कड़ी लगा लेता है गाड अपनी सीटी बचाता है और तुरंत बैक अप पुलाता है तुरंत ही दुसरे गाड आ जाते है और सेल खुल कर सुजुकी की पिटाई करता है जिससे वह बेहोश हो जाता है पोश में आने के बाद वह दरवाजे की छोटी सी खिटी से गाड की मुमेंट को ट्रैक करता है जब वह ऐसा कर रहा होता है उसके चेरे से खुन तपकता है और लोहे की सलाखो को भिखो देता है अगली सुबर गाड सुजुकी की हतकडी में कुछ अतिरिक स्कुरू लगाते है ताकि वह उसे खोल ना सके और जाने से पहले वह एक बार फिर सुजुकी की पिटाई करते है इस तरह सुजुकी के दिन बितने लगते है वह जान बुचकर गाड पर हमला करता है और पिटा जाता है फिर दरवाजे की लोहे की सलाखो को अपने खुन से भिगो देता है एक दिन गाड ने उसे इतनी बुरी थरा पिटा कि उसका एक दाट तूट गया हैरानी की बात यह है कि सुजुकी उसे उठाता है और मुझकुराता है जैसे कि उसने कोई प्लान बनाया हो और वह प्लान सफल हुआ हो अगले सीन में सुजुकी अपने दाट से दिवार पर कुछ ड्रॉइंग करता नजर आता है तब ही गाड आता है तो वह तुरंट अपने मुग के अंदर दात को उसकी मुल स्थिती में रख देता है कुछ अपते बाद सुजुकी ने एक और गाड पर हमला किया और इसके बाद वह सभी उसे काफी कठोर सचा देते हैं वह सुजुकी को एक जंजीर से बांद देते हैं और कठीन मुद्रा में खड़ा करते हैं दिन बित्ते रहते हैं लेकिन वह अभी भी उस स्थिती में हैं एक दिन सबको चौकाते हुए सुजुकी गाना गाना शुरू कर देता है तब सब को ये पता चलता है कि सुजुकी बोल सकता है ऐसे ही एक साल भी जाता है और सुजुकी अभी भी सजा भुकत रहा है उसी शाम गाड उसके सेल में प्रवेस करते हैं और जंजीरों को उतार देते हैं अखिरकार पूरे एक साल के बाद सुजुकी को आरा मिलता है। इस पीच पुर्व वार्डन कने मुरा वहां की सुविधाओं का इंस्पेक्शन करने के लिए जील पर पहुंचता है। जब वे आइसोलेशन सेल के पास जाता हैं तो उसे एक बीमार सुजुकी दिखाए दिता हाला कि वह उसे अंदेखा करता है और चला जाता है। इसके बाद हम फिल्म की शुरुआत के उस हिस्से में आता हैं जहां से फिल्म फ्लैश्बेक में गई थी। जब बहार बातोलों की गड़गडा शुरू होती हैं सुजुकी अपने प्लान को एक्शन में लाता है। ऐस प्लास्तों में वह सिर्फ अपने दाद की धार निकाल रहा था ताकि वह स्कुरू खोल सके। हथकड़ी से मुक्त होने के बाद वह दर्वाजे के पास आता है और लोहे की सलाखों को जोड से हिलाना शुरू कर देता है। लगातार खुन बहने के कारण लोहे की सलाखों मे जंग लग चुका है जिससे वह आसानी से निकल जाता है और इसके साथ सुजुकी उस जेल से बच निकलता है। दोस्तों इस दिन के बाद हम सुजुकी के पास्ट को देखते हैं जिस दिन सुजुकी का जन्म हुआ था उसी दिन उसके मा की मृत्यू हो जाती है जबकि उसक पालन पूर्शन उसके परिवार के अन्य सदस्यों ने किया है एक दिन जैसा कि सुजुकी जंगल में जिमनाश्टिक का अभ्यास कर रहा था अचानक उसके पिता वहां आ जाते हैं तक सुजुकी अपने पिता के सीने पर वहीं ट्याटू देखता है जो उसके सीने पर है तभ कने मुरा ट्रैक पर आकर उसे रुपता है कुछ दिर बाद गाट्स वहां पर आ जाते हैं और उसे ले जाते हैं यह देखते हुए कि सबसे सुरक्षित जिल से भी सुजुकी भाग गया है क्राइम डिपार्टमेंट के हेड कने मुरा को आदेश देते हैं कि सुजुकी को द सबस्ते हो होचना असंभव हो जाता है यह जिल अंदर से और भी खतरनाक हैं जिल के अंदर हजारों काड़ हैं औरको कई दीप हो देखते ही गोली मार दी जाती हैं जहरीला खाना भी दिया जाता है जो दीरेदीरे उन्हें पागल बना देता है शुजुकी जब वहां कहु सुजुकी के बारे में जानकारी खोचना शुरू करते हैं थोड़ी खोचकन के बाद उन्हें कुछ पुरानी फाइले मिलती हैं वहीं सुजुकी पिंजरे नुमा सेल में ध्यान कर रहा है हालाकि उस जगर से भागना नाममकिन सा लगता है लेकिन उसके मन में एक विचार आत कुछ दिर बाद वह अपना ध्यान समाप करता है और अपनी आखे कोलता है फिर वह अपने दोनों गंदों को डिस्लोकेट कर दिता है और धीरे धीरे लोहे के पिंजरे से बाहर आता है तब ही एक्क्याती उसे देखता है लेकिन वह जहरी ले नशे में है और कुछ बोल नह है वह इस बात से भी खुश है क्योंकि उसके गाड को आखिरकार एक और कैदी को मारने का मौका मिल गया है कने मुरा उसे बताते हैं कि सुजुकी एक जिनियस है लेकिन वॉर्डन उसकी बात पर हसता है और कहता है कि वह अगली सुबह सर्च उपरेशन शुरू करेंगे सु जो कि इसी जेल में बंध है यह बात सभी को हैरान कर देती है और आखिरकार सच्चाई सामने आ जाती है यह प्लान सुजुकी का मास्टर प्लान था वह जान बूच कर खुद को जेल में डालता था और हर बार जेल से भाग जाता है क्योंकि उसे प्रिजन आयल तक पहुंच रहे हैं हरान की बात यह है कि जब वह पहुंचते हैं तो सुजुकी और बुड़ा आदमी पहले ही जा चुके होते हैं सुजुकी अपने पिता को आईलेंड के किनारे पर ले आता है जहां उसके पास एक पैराग्लाइडर तयार है फिर दोनों ग्लाइडर पर सवार हो जात है इस बीच कने मुरा एक बुड़े वक्ती से पुश्टाच करने की कोशिश करता है जो उसी कमरे में रहता है जहां सुजुकी के पिता भी रहते हैं तब ही वह आदमी के सीने पर वहीं टैटू देखता है और अचंबित हो जाता है आखिर में कने मुरा बताता है कि इतने सुजुकी प्लानिंग के बाद भी सुजुकी गलत आत्मी के साथ भाग गया है और इसी के साथ यह फिल्म समाथ हो जाती है जोस्तों फिल्म पसंद आही हो तो वीडियो को लाइक और शेर कीजिए चैनल को सब्स्राइब कीजिए